मैं रॉक्टर प्रीती सिंहानिया हूँ, मैं कांसल्टन्ट इंटर्वेंशनल कर्योलिजिस्ट हूँ और ब्रह्मानन नारायना मल्टी स्पेश्यालिटी हॉस्पिटल जामशितपूर में कार्या रथ हूँ आज मैं आप सभी को हाट के कुछ टेस्ट के बारे में जानकारी देना चाहती हूँ, मान लीजिए कि हम सस्पेक्ट कर रहे हैं कि कॉर्णरी आर्टरी में ब्लॉक है, सिंप्टम सिजेस्ट कर रहे हैं, तो हम जिस टेस्ट की तरह प्रूसीड करते हैं वो हैं एंजिग्रफी, एंजिग्रफी एक टेस्ट है, जो कि एड्मिशन की बाद ही होता है, दो आज कल हम डे केर में कि आप सुबह आए और शाम तक छुट्टी कर देते हैं, टेस्ट काफ़ी सिंपल है, जनरली पांच मिनिट लगते हैं टेस्ट में, पहली ये टेस्ट की वाद पैर से किया जात है, उसमें हम उसे सुन्न करके उसमें एक छोटा सा इंजेक्शन लगाते हैं, उसके तो हम एक वायर डालते हैं, फिर कतीटर ले करके जाते हैं, हाट की आटरी में एक छोटा सा अमाउंट डाई का डाल करके हम उस आटरी को देखते हैं, ये गोल्ड स्टेंडर्ड टेस्ट इसी से clear होता है कि heart में block है कि नहीं है और अगर block है तो कितना block है क्योंकि जब ये पता लगेगा कि कितना block है तो हम treatment decide कर पाएंगे लोगों में बहुत बड़ी भ्रांती है कि अगर एक बर angiography कराया तो doctor 100% बोलेंगे कि नहीं आगे आपको operation कराना होगा इधर bypass या stand ऐसा बिल्कुल भी नहीं है ये depend करता है कि block कितना है और कैसा है अगर block 50% से कम होता है तो हम generally कहते हैं कि दवायों पर ही काम चलाना है in fact block 70% से ज़्यादा होता है तभी हम angioplasty या bypass का option देते हैं हमारी heart में तीन arteries होती है दो left side में और एक right side में अब किसी भी एक artery में एक block हो सकता है या multiple blocks हो सकते है या तीनों artery में block हो सकते है उनकी branches में block हो सकते है तो depend करता है कि कितनी block है उनकी severity कितनी है और patient कितनी block मतलब उस treatment को कितना सह पाएगा उसके according हम further management decide करते हैं अब एक case होता है कि heart attack heart attack एक emergency situation है जिसमें कि angiography की साथ साथ में हम जरूर consent लेते हैं कि angioplasty करना है बिकर्स हम यह मान करके चलते हैं कि अगर heart attack आया है तो एक artery 100% बंद होगी ही होगी और वो emergency होती है जिसमें कि उस artery को खोलना होता है तो बस उस समय में हम यह पता है कि यह patient bypass के लिए भी नहीं जा सकता इसलिए हम मरीज की परीजनों को उसी समय बताते हैं कि हम angiography करेंगे block आएगा तो अगर आप block खुलवाने के लिए ready हैं तभी हम आगे angiography के लिए proceed करेंगे वरना unnecessary heart की पास पहुँच करके उसको छेड़ना हमारे दिये कभी नहीं होगा Thank you